ना टफ कॉंपेटिशन था तो उसमें जम्मू जैसे क्योंकि सबको लगता कि जम्मू बहुत चोटा से रहा है बट इनकी वज़ा से जम्मू आज बड़ा हो गया है जॉइन फ्लाइट में बैठी हूं ना उसके बाद से ही मज़ा आगया कि रिलाक्स होगी थी डिया और तप 3 में रहा हूं और मैं काफी जादा खुश शूँ कि मैं सेकिंड रनट रहा हूं कि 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 भी कोई रेस्टोरंट में या कहीं कोई पिकनिक जाए गी रेस्टोडेंट म प्रवाल दैनिक स्टेर समचार में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अरुन शर्मा हमारे जम्मू के बच्चे किसी से कम नहीं है एक हालिया ही गोव में एक फैस्टिबल हुआ है त्यारा विस्टा तू दो हजार तीज जी हां और उसमें हमारे जम्मू के बच्चों ने शानदार कार् जोड़ा हुआ है जोड़ा है अपने बेटे बहुत फिक्र है जे गोव में गया था उद्धर से जीत के आया और जम्मू केश्मी का नाम रोच गए इसने और आगे भी चातियों मैं जेई जीत के आये साथ सबी बच्चे जीत का इउतर से और बड़ा मैं बड़ी खुश हो उतर मैं की जो मैं ने उतर लेकर गई इनको और ममा पापा इसने बस जेई मेरी वाइश गया आगे भी जेई काम करें मैं ने मैं हरकी रथकूर या वें मिसस्तियार विस्ता इंडिया 2020-23 एंड यंड यंड रिलिव ब्लेस्ट इव वह वन दी राओ आगे इनको जो भी आखे जांड बीन इनको इनको शेच वेरी इनको पोड़ाइ बूस्तियों मैं इनको बाद पार्टी इनकोंति प्रीजिए द करूंगी तो और इतना बड़ा खिताब जीच सकती हूं एक्चली मैंने सिर्फ ओडिशन दिये थे अधंपूर में मैंने मुझे इंफॉर्म किया कि ऐसा है उदिशन आप में कैलिबर रहा है आप आप आएं और ओडिशन दे वहां पर मैं फॉर्चुनेटी स्लेक्ट वी ओडड आप 18 से अफ अलवर इंडिया से आयोते और अगाने स्या जह प्रवेशन पर ओडिशन आप आफ ड्याति ऐसान कियू ने स्विड़ा जाओ ठीच नेटाफिशन आप अन वह स्थाचिन दो बहुतित भाहर आप बोट बड़ी ओपचुनेटी आप बाद में रिलाइस करूँ रहे, really मैं अभी रिलाइस करूँ, it's a big opportunity and really thankful to हर की इननों ने मुझे इतना appreciate किया और इतना motivate किया कि मैं इसको में participate करो कितना tough tough मुझे पहले लग रहा था जब मैं यहां थी और मैं बहुत tension में थी, मैं रोज इनको phone करती थी कि बोलती थी, यह कहने थी, टेंशन जोड़, इंजोई कर, कुछ टेंशन नहीं लेनी जाया है, वहाँ पर आके, और रेली जब मैंने के साथ, जब जॉइन फ्लाइट में बैठी हूं न, उसके बाद से ही मज़ा आ गया, कि रिलाक्स होगी थी, क्या हो रहा है, जस फ्लो में चलते के, चलते के, बहुत कुछ सीखा, और आज मैं यहां हूँ as a winner, thank you. तो जिसमें हमारे जीन के से छे बच्चों ने पार्टिसपेट किया था, मुझे बहुत ही प्राउड फीड हो रहा था उस ट्राइम पर क्योंकि इतना तफ कॉम्पेटिशन था, 18 स्टेट की वहां पर पार्टिसेपेंट थे, तो उसमें जमू, जैसे क्योंकि सब को लगता जो था टीन कैटागरी में, साइट जो जिनके गर में आज हमाएं सेलिवेशन करने के लिए, इनका था सेकंड रणर अप, बहुत ही टफ कॉम्पेटिशन था, इनके लिए भी क्योंकि इनका फर्स था, तो बट उस टाइम पे जब इनका नाम है नहुस हुआ तो मुझे लेंड की है जमु में, तो वह भी विननर रही है, तो मतलब उस लड़की का यह था, जब उसका टैलेंट राउंड था, तब ही से डिकलेर हो गया था, कि वही विननर है, बहुत प्राउड लगता है कि जब एक बच्चे की वज़ा से हमारी एक स्टेट का नाम वहां पे आत सलारिया की छोटी सिस्टर हूँ, में को बहुत की खूशी हो रहा कि ईएक गोवा के थे और वहाँसे जीत के आयां है, यह मलब हर हर और हर छीज में पार्टिस्पेर लेते हैं और और अगे भी आशे ही यह करते हैं हमारे का नाम रोश्निंदर के हैं और अब हमारे साथ जो शक्स जिला अधूमपूर के हैं शाहिद सलारिया दूसरा प्राइज इन्हों ने जीता है और हम इनी से पूछते हैं आकर किस तरह का वहाँ पे कंपेडिशन था और क्या क्या प्राइज जो वहाँ रखेंगे थे और इन्हों ने वहाँ पे किस तरह से पाटिस्पेड किया तो इस समय हमारे साथ मौझूद है शाहिद सलारिया जिला अधूमपूर से बिलांग करते हैं और बड़ी गर्व की बात है कि इतने बड़े फंक्षन में दूसरा स्थान हासिल करना शाहिद जी पहने तो आपका दैनिस्टेट समाचार में बहुत बहुत स्वागत है थैंक्यू सो मच्च सो मेरा नाम शाहिद सलारिया और मैं उदंपूर में रहता हूं फर्स्ट अफॉल थैंक आफ यू कि आप यहां पे आए और त्यारा विस्ता फैशन ब्यूटी पैजंट 2023 सो मैंने इसमें पाट लिया और मैं टॉप थ्री में सेकिंड रनर अप रहा हू और वहां पे 18 स्टेट्स में मैं अल इंडिया में साइकिंड रर अप रहा हूं और बहुत प्राउट मूमेंट आजे एंड के लिए और स्पैशली उदंपूर के लिए कि उदंपूर के स्टूडंस भी थोड़ा बाहर निकल रहे हैं उदंपूर के लिए भी बहुत बना स्पैशल थैंक्स करूंगा सुदेश सर को जिन्होंने यह होल इवेंट और्गनेज करवाया और पूरी ट्यारा विस्ता की टीम को मैं थैंक्स करूंगा और वहां पे हमारे राउंड वाइस चला था सारा कुछ तो हमारे वहां पे तीन राउंड हुए थे फर्स्ट र राउं था वेस्टन में वाग थी तो मैंने सारा कुछ क्लियर करकर सेकिंड रणर अप नहीं हूं जैसे कि आप देख सकते हैं तो मैं पूरी होल टीम को थैंक्स करूंगा और अर्ष्टन मैं को थैंक्स करूंगा जिन्होंने हमारी ग्रूमिंग क्लासिस ली और हम गोवा मे सिरफ इस शो के लिए नहीं कहते हम वहाँ पे इंजॉयमेंट के लिए भी कहते हमने गोवा में बहुत इंजॉय किया हमने काफी जादा चीजें सीखी वहाँ पे जिन चीजों का हमें नहीं पता था हमें वह भी वहाँ पे सीखने को पता चली हमें उनका भी पता चला सो मैं प्राइज इतने स्टेटों में से लेकर उदूमपूर पहुंचना कितना मुश्किल रहा और खासकर माता-पिता का फैमिली का किस तरह से स्पोर्ट रहा हमने देखा कि उदूमपूर एक चोटा शहर है यहां पे उस तरह की फैसिलेटी नहीं होती हैं तो घर बालों को कितना स स्कूल में कच seis कोशन हो एवेंट्स हो पेंटिंग को लेकर कुछ इवेंट्स हो मैं स्कूल में हर एक फैसिवल में में पाफ लेता था और मेरी स्कूल की तरफ से अपहई अच्छा सपोर्ट रहा है जो की आज हमारे गर पे भी आयते और पेरेंट्स का में को सॉछ्न शरू मोडलिंग में काफी जादा इंटरेस्ट है प्लस मैं एक व्लॉगर भी हूँ जस्ट मैंने अभी व्लॉगिंग स्टार्ट किया है और मेरा डांस जो है वो मेरा पैशन है और मैंने रिसेंटली नैशनल डांस चैंपियंशिप का गोल्ड मेडलिस रहा चुका हूँ जो की कट् पैंबुर का नाम जो है वो रोशन करूं अब आपके फैमिली को पता चला कि आपने दूसरा प्राइज हासिल किया तो किस तरह की फिलिंग थी परिवार की बहुत अच्छी फिलिंग थी एक्चलि पेरेंस जो है मतलब उनको जब पता चले की बेटा जो है वहां से जीत किय करूँगा करोंगा तो मुझे इतना ज्यादा सपोट करते रहे और आगे अगेसे शहें आपके दोस्ते दोस्तों western की Gian सब्सक्राइब लुए ने किस तरह की होते हैं तो मेरे दोस्त पियाने स्पैशल ट्रीट चाहिए उनको उन्हें special treat भी मिलेगी और काफी मज़ेदार है मेरे friends, best friends जो हैं जो friends हैं मैंने उन्हें भी invite करना है भी जल्दी friends से भी मिलेंगे उन्हें अच्छे से treat देंगे किस तरह की treat रहेगी कोई restaurant में या कहीं को पिकनिक देंगे बिल्कुल टिकनिक भी जाएगे और restaurant में देंगे और जो उनकी फर्माइश रहे कि उनकी सारी फर्माइश में पूरी होंगी तो क्या कहना चाहेंगे उधूंपूर के और युबाओं को और बच्चों को कि किस तरह से मेहनत करने चाहिए और क्या message रहेगा आपका उनके लिए खासर मेरी तरफ से यही उनके लिए message रहेगा कि अपना dream बनाएं अपना goal बनाएं और उस goal को achieve करें और जैसे भी auditions चल रहे हैं कुछ भी competition वगारा हो उन सब में पार्ट ले स्पेशली जो बचे भी school life में मलब school में चल रहे हैं तो school में भी जो भी festivals वगारा होते हैं competitions होते हैं उन में पार्ट ले और आपका confident level जो हाई हो और मेरा भी कुछ आसा ही रहा था स्कूल स्टार्टिंग से मैं स्कूल में हर एक competition में फैसिबल में सब में participate लेता था और मैं आज यहां तक हूँ सो मैं यहीं चाहता हूँ कि आप हर एक चीज़ में participate करें और confident रहे हैं मिलकुल अपना confidence जो है वो level जो हाई है रहना चाहिए तब ही आप बढ़िया से बढ़िया काम्याबी जो हासिल कर पाते हैं जिस तरह से शाहिद सलारिया ने जिला अधूमपूर के लिए ये कारनाम करके दिखाया है हम भी चाहते हैं कि सलारिया जिस तरह से काम्याबी हासिल करके अपने गर लोटे है ऐसे ही अधूमपूर के और बच्चे भी काम्याबी हासिल करें और शाहिद इस से भी और उन्चाया शुए हासिल करें ताकि अपना अपने परिवार का और हमारे जिला अधूमपूर का नाम पूरे दुनिया में रोशन करें फिलाल मुझे और मेरे कैमराबेंट को दीजी अजाज़त नमस्कार आपने परिवार का नाम पूरे जाज़त नमस्कार